हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे हिंदी। आप सभी को पता ही बच्चों, आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम्स थ्री डेज़ में आने ही वाली है तो हम आज करेंगे हिंदी में रिवीजन, जो कि आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड है। आइए बच्चों, हम हिंदी में रिवीजन करना स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट है, ई के नीचे रेखा खींचो। ये देखिए बच्चों, ये है ई। जहाँ जहाँ वर्ड्स में ई लिखा है, हमें उनके नीचे लाइन खींचनी है। आपने आपकी बुक में बड़ी यू की मात्रा तक की एक्सरसाइजेस कर ली है, बट मैंने एग्ज़ाम में अ, आ, ई एंड ई बड़ी ई तक एग्ज़ाम में क्वेश्चन आंसर किया है। आइए बच्चों, हम स्टार्ट करते हैं। ई के नीचे रेखा खींचो। देखिए, सबसे फर्स्ट लिखा है ईशान। तो बच्चों, आपको इसमें ई दिख रहा है तो हमें उसके नीचे लाइन खींचनी है। ईशान, तो हमने ई के नीचे लाइन खींची। इसमें जहाँ जहाँ भी आपको ई दिखता है, आपको उसके नीचे लाइन खींचनी है। उसके बाद नेक्स्ट है साई, सा ई। तो देखिए ये है ई, हम उसके नीचे अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट है ईश्वर, ये देखिए ये है ई एंड यहाँ पर भी है ई, हम उसके नीचे अंडरलाइन करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है ई द, ईश्वी, ईमान। नेक्स्ट है ईश, उसके बाद है ईख, उसके बाद है ईशा, उसके बाद नेक्स्ट है भाई। फिर देखिए यहाँ पर है रज़ाई। देखिए बच्चों, आपको ई के नीचे रेखा खींचनी है। तो देखिए जहाँ जहाँ पर भी ई है, मैं उसके नीचे अंडरलाइन करती हूँ, आपको उसके नीचे अंडरलाइन करनी है। इसके बाद नेक्स्ट है ईदगाह। देखिए यहाँ पे मैंने लाइन खींची। तो बच्चों आपको समझ आया, ई के नीचे रेखा खींचो। जहाँ जहाँ पर भी ई लिखा है, ई से ईख लिखा है, आपको उसके नीचे अंडरलाइन करनी है। ठीक है बच्चों, अब हम नेक्स्ट रिवीजन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है शब्दों में से ई पहचान कर गोल बनाओ। इन शब्दों में जहाँ पर भी ई लिखा है, हमें इसके ऊपर गोल बनाना है।
सबसे फ़र्स्ट वर्ड है, लिखा है इलाज। तो बच्चों, आपको यहाँ पर कहीं ई से इमली दिख रही है लिखी हुई, हमें उसके ऊपर सर्कल करना है। तो यहाँ पे लिखा है ई से इमली तो हम करेंगे उस पर सर्कल। ई ला ज। उसके बाद नेक्स्ट है इमली तो हम इस पे करेंगे सर्कल because यहाँ पे ई लिखा है। उसके बाद नेक्स्ट है इडली। ई ड ली। देखिए सबसे फ़र्स्ट में लिखा है ई तो हम उसके ऊपर करेंगे सर्कल। उसके बाद नेक्स्ट है इतिहास। क्या है बच्चों? इतिहास। तो हम ई पे करेंगे सर्कल। उसके बाद नेक्स्ट है इतना तो यहाँ पे लिखा है ई तो हम उस पर करेंगे सर्कल। उसके बाद नेक्स्ट है इकतीस तो हम ई पे करेंगे सर्कल। इसमें जहाँ जहाँ पर भी आपको ई दिखता है, आपको उसके ऊपर सर्कल करना है। नेक्स्ट है इटली। क्या लिखा है बच्चों? इटली। तो बच्चों हम यहाँ पर सर्कल करेंगे ली पे। बताओ बच्चों, यस या no? No. Very good, because हमें ली पर नहीं, हमें ई पर सर्कल करना है तो हम ई पे करेंगे सर्कल। नेक्स्ट है इराक। देखिए सबसे फ़र्स्ट में है ई तो हम यहाँ करेंगे सर्कल। यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट इतवार तो हम करेंगे ई पर सर्कल। और यहाँ पे लिखा है ईरान तो हम करेंगे ई पर सर्कल। जहाँ जहाँ पर भी ई लिखा है हमें उसके ऊपर सर्कल करना है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ़। यहाँ पे हमें लिखना है छूटे हुए अक्षर लिखो। जैसे आप इंग्लिश में लिखते हैं ना मिसिंग लेटर, वैसे ही हमें हिंदी में लिखना है छूटे हुए अक्षर लिखो। सबसे फ़र्स्ट है अनार। क्या लिखा है बच्चों? अनार। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है। यहाँ पर लिखा है अनार, यहाँ पर पूरा वर्ड लिखा है और यहाँ पर मिसिंग वर्ड लिखा है। तो देखिए अ ना र, तो हम यहाँ देखते हैं अ बीच में ना मिसिंग है और यहाँ पे लिखा है र, तो हमें यहाँ पे लिखना है ना र, तो ये शब्द फील होता है अनार। उसके बाद नेक्स्ट है जहाज। तो देखिए यहाँ पे लिखा है ज, यहाँ पे बीच में एक वर्ड मिसिंग है एंड लास्ट में लिखा है ज। तो बताइए बच्चों यहाँ पर क्या मिसिंग है? यहाँ पर मिसिंग है ह, ज, हा, ज। हम यहाँ लिखेंगे ह, ज, हा, ज। उसके बाद नेक्स्ट है गाजर। देखिए यहाँ पे लिखा है ज और यहाँ पे लिखा है र। आगे का ग है मिसिंग तो हम यहाँ लिखेंगे गाजर। आपको आपकी बुक में एकदम ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग से लिखना लिखना है। मैंने तो सेल फ़ोन का ब्रशर यूज़ किया है, इसलिए प्रॉपर नहीं लिखा जा रहा है, बट आपको पेंसिल से एकदम प्रॉपर राइटिंग में लिखना है एंड लर्न भी करना है। ओनली आपको देखकर कॉपी नहीं करना है, आपको लर्न भी करते रहना है। इसके बाद नेक्स्ट है मटर। म, ट, र र is missing तो हम यहाँ लिखेंगे र। उसके बाद नेक्स्ट है आम तो आ is missing. इमली इमली में है ई मिसिंग तो हम यहाँ लिखेंगे इमली। यहाँ पे छूटे हुए अक्षर लिखने हैं, जो वर्ड्स मिसिंग हैं वो वाले। अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट RIVISION है अ से अलग वर्णों पर क्रॉस करो। जो शब्द अ से अलग पड़ते हैं हमें उनके ऊपर क्रॉस का निशान लगाना है। सबसे फर्स्ट है प, च, अ, म। तो बताओ बच्चों, ये प, च, म, अ से अलग पढ़ते हैं ना? अ से अलग वर्णों पर हमें क्रॉस करना है। तो हाँ, तो ये प अलग है, च भी अलग है और म भी अलग है। ये सभी अ से अलग है। उसके बाद नेक्स्ट है र, क एंड छ, ये सब भी अ से अलग पड़ते हैं। नेक्स्ट है ख, अ, ग, आ। तो बच्चों ख अ से अलग पड़ता है। बच्चों अ अ से अलग पड़ रहा है? नो। ग अ से अलग होता है, आ भी अ से अलग होता है। नेक्स्ट है झ, ट एन ज, हम इस पे करेंगे क्रॉस आउट। उसके बाद नेक्स्ट है य, व एंड श, हमने अ को छोड़ दिया। हमें अ से अलग वर्णों पर क्रॉस आउट करना है। ओके बच्चों, अब हम नेक्स्ट पेज की तरफ बढ़ते हैं RIVISION करने के लिए। नेक्स्ट पेज है समान शब्दों को जोड़ो। ये बच्चों आप आपकी बुक में कर ही चुके हैं, समान शब्दों को जोड़ो।
हमें यहाँ पर सेम टू सेम शब्दों की मैचिंग करनी है। जैसे कि देखिए यहाँ पर लिखा है म का न। अब हमें सामने की साइड में देखना है ऐसा मकान कहाँ पर लिखा है। तो देखिए सामने की साइड में लिखा है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर करेंगे मैचिंग। उसके बाद नेक्स्ट है बादल, तो हमें देखना है ऐसा बादल कहाँ लिखा है, तो हम यहाँ पे करेंगे मैचिंग। उसके बाद नेक्स्ट है इमली, तो इमली की मैचिंग हम यहाँ करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है बाजा, तो बाजा की मैचिंग हम यहाँ करेंगे। बच्चों आप आपकी बुक में ये समान शब्दों को जोड़ो कर चुके हो। उसके बाद नेक्स्ट है सामान, तो हम यहाँ पे मैचिंग करेंगे सामान। उसके बाद नेक्स्ट है अजगर, हम यहाँ पे करेंगे मैचिंग अजगर में। ओके बच्चों, ये था आपका हिंदी सब्जेक्ट का रिवीजन जो आपको आपकी बुक में लिख लेना है। ओके बच्चों, और ये लर्न भी करते रहना है। ओके बच्चों, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।